Okay guys, तो ये आज के दिन का हमारा पहला वीडियो है एंड अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, अभी वीडियो स्टार्ट ही हुआ है, तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना ज़रूर से चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर देना, क्योंकि एक तो यार आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस जो कि इंटरेस्टिंग है, एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैसे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। दूसरी बात, सेवन के सब्सक्राइबर्स भी होने वाले हैं तो वो भी जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो अगर आपको किसी भी स्टॉक में कोई भी डाउट है, आप जस्ट कमेंट कर सकते हो एंड बता सकते हो कि ये मेरा पर्टिकुलर स्टॉक है, एक्स वाई जेड या ए बी सी स्टॉक है, इसमें मुझे इसके फंडामेंटल जानने हैं, मुझे इसका बिजनेस जानना है, मुझे टेक्निकल जानना है, जो भी आपको जानना है आप जस्ट कमेंट कर सकते हो एंड मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। अगर आपको कोई यूनिक डाउट है अपना तो वो भी चीज़ आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तो यहाँ पे कमेंट जो है वो आया हुआ है एंड यहाँ पे आप वो कमेंट देख सकते हो। आ, सर इजी ट्रिप पे व्यू, तो इन्होंने Easy Trip Planner या ईज माई ट्रिप जो कह लो, इसके बारे में इन्होंने बोला है कि कुछ बातचीत की जाए और देखा जाए, बताया जाए। तो ईज माई ट्रिप या Easy Trip Planners आप देख सकते हो, इसका मार्केट कैप देख लो, seven thousand three hundred fifty five crore का इसका मार्केट कैप है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, बट नॉर्मल अगर कंपेयर करें तो जो कंपनीज 2000-3000 करोड़ की होती है उनसे कम रिस्क इसमें आपको देखने मिलेगा। लेकिन क्योंकि ये अभी भी बहुत छोटी है, ऑब्वियसली सेवन थाउजेंड, साढ़े सात हज़ार करोड़, सात हज़ार करोड़ की कंपनी बहुत बड़ी तो होती नहीं है, तो इसमें आपको रिस्क मिलेगा, अच्छा खासा रिस्क मिलेगा। तो ये भी चीज़ आपको याद रखना है। इसके साथ ही मैं कोई रिकमेंडेशन इस वीडियो में नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो होने वाला है। आपको पता होगा मैंने इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो, तीन वीडियोस चैनल पे अपलोडेड है। ये पहला वीडियो ट्वेंटी फोर्थ मई को बना हुआ है, इसमें मैंने काफ़ी डिटेल में बिजनेस एनालाइज किया हुआ है, किसका बिजनेस क्या है, कंपनी एक्चुअली क्या काम करती है। और उसके बाद इसमें मैंने बहुत ही डिटेल में फंडामेंटल्स को बताया हुआ है कि कंपनी फंडामेंटली कैसी है, बहुत ही डिटेल्स में। एंड ये तो क्यू वन रिजल्ट है, तो आ, अगर मेरी मानो तो यार इसको आप नहीं देखोगे तो भी कोई नुकसान नहीं है, बट मैं बोलूँगा इन दोनों को ज़रूर से देखना अगर आपको बिजनेस एंड फंडामेंटल जानने हैं तो। इन तीनों का ही लिंक मैं आई बटन पे और वीडियो के एंड स्क्रीन पे प्रोवाइड कर दूंगा, आपको जो देखना है अपने हिसाब से जा करके देख सकते हो। वापस आते हैं एंड वापस टॉपिक पे आएंगे। तो इस वीडियो में बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, थोड़े से फंडामेंटल देखेंगे, टेक्निकल्स देखेंगे एंड उसके बाद आगे टेक्निकल में समझेंगे कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और क्या आगे हो सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं जाऊँगा प्रॉफिट एंड लॉस पे। यहाँ पे मैंने कंसोलिडेटेड नंबर्स को ओपन कर लिया है, स्टैंड अलोन को मैंने ओपन नहीं करा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ग्रोथ कंपनी में काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे कोरोना का, कोरोना के बाद एक्चुअली कंपनी में बहुत ही अच्छी ग्रोथ आई और यहाँ पे देख सकते हो लगभग फोर एटी फाइव, पाँच सौ करोड़ के आसपास का सेल्स है। नेट प्रॉफिट भी बहुत अच्छे से ग्रो किया। नेट प्रॉफिट टीटीएम में थोड़ा सा डाउन दिख रहा है, वन थर्टी फोर से वन ट्वेंटी सेवन आ चुका है, लेकिन ओवरऑल इसमें भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ है। ईपीएस ग्रोथ भी कंपनी में आपको अच्छा दिखेगा।
दिखेगा। इसके साथ ही अगर आप यहाँ पे परसेंटेज में देखोगे तीन साल का 47% ग्रोथ है, बहुत अच्छी बात है। टीटीएम का 66% ग्रोथ है, ये भी काफ़ी अच्छा है। प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखोगे तीन साल का तो ये 62% है, ये बहुत अच्छा है। टीटीएम का 3% इज़ लाइक नथिंग, और आपको पता ही है क्यों है 3%, आप देख करके समझ सकते हो, है ना। तो जो भी है, अगर आप टीटीएम को हटा करके भी देखोगे, क्योंकि मैं आपको हमेशा कहता हूँ तीन साल का बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो तीन साल में दोनों ही डेटा काफ़ी अच्छे हैं। बॉटम लाइन ज़्यादा है टॉप लाइन से, मतलब जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा बढ़ता है, सेल्स से प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ता है। इसके साथ स्टॉक प्राइस ईजीआर के बारे में बात नहीं करते हैं। आरओई की बात करें तो आरओई हल्का सा कम हुआ है, 47 का आरओई था, 47% का तीन साल का, लास्ट ईयर ये 44% है। और यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप देखोगे तो मार्जिन भी धीरे धीरे इन्होंने श्रिंक किया है। यहाँ पे 56% का मार्जिन था जो इन्होंने धीरे धीरे 35 पे अब लेके अब लेके आ चुके हैं। आगे देखना है क्या होता है, लेकिन 44% अपने आप में मैं कहूँगा अच्छा एक डिसेंट सा आरओई है, एक अच्छा आरओई है, और 44-45% परफेक्ट है। लेकिन ज़्यादा नीचे आना भी सही नहीं है, थोड़ा ऊपर नीचे कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं कहूँगा 30-35% इसके नीचे नहीं आना चाहिए, 35 और बहुत अगर हुआ तो 30, इसके नीचे मैं तो बोलूँगा नहीं आना चाहिए। और देखते हैं आगे क्या होता है। फिलहाल के लिए नंबर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। बाकी अगर आपको बैलेंस शीट इन्वेस्टर्स ये सब जानना है तो that video is for you, जो मैंने आपको बताया था। यहाँ पे आप टेक्निकल्स पे आ जाओ, मैंने यहाँ पे तीन लाइन्स बनाया हुआ है। यहाँ पे जब मैंने पहली बार वीडियो बनाया था, आ, बात आती है मैंने यहाँ पे क्यों बनाया था, तो यहाँ पे आप अगर चार्ट में पीछे जा करके देखोगे ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, और वहाँ पे देख सकते हो कितना स्ट्रॉन्ग था। आप इसी, इसी को देख करके अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। बट मैंने बोला था कि क्योंकि ये ब्रेक हुआ है तो आगे भी ये ब्रेक हो सकता है, इसीलिए मैंने एक और सपोर्ट बना दिया था यहाँ पे। ये पहले से आप जा, जा करके वीडियो देखोगे ना, आपको ये सब पहले से मिलेगा। ये सपोर्ट है, मैंने बोला था अगर ये ब्रेक होता है तो फिर से प्राइस यहाँ तक आएगा, तो वहाँ तक आया प्राइस, और उसके बाद भी एक ब्रेकआउट आया, और ब्रेक होने के बाद मैंने ये सब लाइंस पहले से ड्रॉ किया हुआ था। तो ये जो सपोर्ट आया ये क्यों आया, क्योंकि ये पहले रेजिस्टेंस था, ये देख सकते हो वहाँ पे ये सपोर्ट बना, तो इस तरह से यहाँ पे सपोर्ट आया। फिर क्या हुआ, ये धीरे धीरे अब ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। अब अगर आप देखोगे यहाँ पे तो ये स्टॉक काफ़ी गिरा है एक्चुअली। अगर आप ऊपर से <clears throat> सॉरी अगर आप ऊपर से थोड़ा कैलकुलेट करो ऑल टाइम हाई से, तो ये लगभग 49 मतलब 50% ये स्टॉक करेक्ट किया था, ठीक है। अभी जो है वो स्टॉक अभी है लगभग 30, ओके सो 42% के आसपास है, मतलब नीचे से ज़्यादा अभी हमारा जो है आप कह सकते हो रिकवरी हुई नहीं है। हमें यहाँ पे रिवर्सल का बहुत अच्छे सबूत या फिर आप कह सकते हो कन्फर्मेशंस अभी नहीं मिले हैं। मैं हमेशा कहता हूँ जब भी स्टॉक इस तरह से गिर रहा है, 40-50% गिरता है, इसका मतलब स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में आ चुका है। अब डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड के लिए एक रिवर्सल आएगा, उस रिवर्सल में अगर मतलब वो रिवर्सल आप कैच कर ले रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, और उस रिवर्सल डिपेंड करता है यार, देखो अगर यहाँ पे आप एंटर करोगे तो ज़्यादा रिस्क है, आप अगर कंफर्मेशन लेने के बाद एंटर करोगे तो रिस्क कम होगा, रिवॉर्ड भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो दूसरा वीडियो जो मैंने यहाँ पे बनाया था इसलिए बनाया था क्योंकि मैंने आपको बताया था यहाँ से ये जो है सपोर्ट ले रहा है। उसके बाद ये भी ब्रेक हो गया, उसके बाद यहाँ पे जो है आ, मतलब ये ब्रेक हुआ तो यहाँ पे आप देख सकते हो आ, फिर से सपोर्ट लिया था। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए फ़िलहाल के लिए हायर लोस का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो चुका है। और हायर लोस का फॉर्मेशन होने के साथ ये जो सपोर्ट था उसके ऊपर ये जा चुका है एंड इस सपोर्ट से इस सपोर्ट से वापस से इसने जो है सपोर्ट लेना स्टार्ट कर दिया है। तो ये एक पॉजिटिव बात हो गई। दूसरी बात जो मैंने आपको बताया कि ये हायर लोस का फॉर्मेशन कर रहा है, ये एक पॉजिटिव बात हो गई। उसके साथ अगर आप यहाँ पे देखोगे कहीं ना कहीं ये 50 डेज का मूविंग एवरेज से भी सपोर्ट ले रहा है। पहले ये रेजिस्टेंस ले रहा था, ठीक है, पहले ये रेजिस्टेंस ले रहा था, बहुत जगह पे लिया हुआ है आप देखोगे। अब अब जो है ये 50 डेज़ के मूविंग एवरेज से सपोर्ट लेना स्टार्ट कर रहा है, लेकिन अभी भी ये 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से रेजिस्टेंस ले रहा है, तो ये एक नेगेटिव सी बात है। बट जैसे जैसे टाइम जाएगा मुझे लगता है कि जैसे 50 डेज़ को इसने एक सपोर्ट बना लिया, वैसे ये 200 डेज़ के ऊपर भी चला जाएगा धीरे धीरे। उसके बाद धीरे धीरे जो है वापस से ये इस जोन में घुस जाएगा एंड उसके बाद ये ब्रेकआउट करेगा। तो अभी ये सब चीज़ों का टाइम है, लेकिन आ, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ हद तक आप कह सकते हो कि कंफर्मेशन कुछ कुछ मिलना स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे दो तरह की बातें आती है, क्योंकि यार वीडियो टेक्निकल्स के ऊपर ही ज़्यादा होने वाला है तो थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। दो तरह की बातें आती है यहाँ पे। एक बात कि यहाँ से ये ऊपर चला जाए तो ऊपर जाए तो मैंने आपको बता दिया कहाँ पे क्या होगा, 200 के ऊपर जाएगा, फिर ये फिर वो, ठीक है। अगर ये वापस से नीचे आ जाए तो क्या? तो देखो यार पहली बात तो ये यहाँ पे ये जो सपोर्ट का लेवल है 37.1, ये भी काफ़ी स्ट्रांग है, क्योंकि एक तो इसने सपोर्ट लिया है यहाँ पे और यहाँ पे छोटा सा एक लिया था। पीछे अगर आप जा करके देखोगे इसी को, तो मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते हो ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी यहाँ पे था, यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे करके, ठीक है। तो ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो जब ये सपोर्ट बनेगा तो ही स्ट्रॉन्ग बनेगा। हो गई बात। अब उसके आगे क्या इसके बाद ये गिर सकता है? तो हाँ जी बिल्कुल गिर सकता है, कोई ऐसा नहीं है कि स्टॉक एक लेवल के बाद नहीं गिरेगा, गिर सकता है बिल्कुल, जब तक ये जीरो नहीं होगा तब तक ये गिर सकता है। टेक्निकली जीरो नहीं होता है कोई भी स्टॉक, लेकिन आ, क्या ये यहाँ से गिरेगा? तो मुझे बहुत कम चांसेस लगते हैं इसके गिरने के। अगर ये गिरता भी है, देखो मुझे लगता है, अब अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है किसी भी तरह का, इस वीडियो में मैं किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ आपको, लेकिन अगर ये गिरता है तो मुझे नहीं लगता इसके आगे ये गिरेगा, बहुत ही कम चांसेस, मतलब टेन परसेंट चांस होंगे शायद इसके इसके भी नीचे आने का, अब मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ। और अगर ये मान के चलते हैं बहुत ख़राब किस्मत और ये नीचे आ भी गया, ठीक है, रिजल्ट्स ख़राब हो गए, कुछ ख़राब हो गए, ये रिजल्ट वजह से नीचे आ गया, तो ये जो लेवल है thirty one point two zero, ये भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो कि पहले भी सपोर्ट रह चुका है, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। और बाकी यार अब गिरने का तो स्टॉक कहीं तक भी गिर सकता है, लेकिन हाँ मुझे लगता है यार इससे आगे गिरना इसके लिए थोड़ा मुश्किल ही होगा, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से इसी जगह पे फंसा हुआ है और कंसोलिडेट भी कर रहा है। इससे पहले ये इसके ऊपर भी कंसोलिडेट कर रहा था इस जगह पे, आप देख सकते हो काफ़ी दिन से ये कंसोलिडेट कर रहा था, ब्रेकआउट भी मिला था बट इसमें पावर नहीं था, मतलब उतना आप कह सकते हो दम नहीं था ब्रेकआउट पे, इसलिए ब्रेकआउट जो है वो फेल हो गया। खैर, तो यहाँ पे हमने बात कर लिया इसके टेक्निकल्स के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। फंडामेंटल्स मुझे कैसे लगे कैसे नहीं लगे तो मैंने बता दिया, ग्रोथ अभी काफ़ी अच्छा है। और बाकी अगर आपको जानना है तो या तो एक रिजल्ट आने दो इसका, जैसे यहाँ पे जो है क्वार्टर्स पे सितंबर का रिजल्ट आएगा उसके बाद मैं वीडियो बनाऊंगा, या तो आप जो प्रीवियस वीडियोस है उन पे जा करके देख सकते हो। एंड करते हैं वीडियो को, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ये सब काम कर देना एंड इसके साथ यार शेयर कर देना दोस्तों में और बेल आइकन भी ज़रूर से प्रेस कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, bye bye and thanks for watching.